एक सिंग रहता है वन में और एक सिंग गाएका एक सिंग है वीर मादु सिंग और सिंग काएका अर्थात मादु सिंग के अलावा और सिर है ही कौन और वीर है ही कौन नमस्कार, स्वागत आप सभी का हिमाले की माटी के वीर पुत्र वीर मादो सिंग भंडारी जी पर आधारी इस वीडियो में एक ऐसा योध्धा जो अपनी वीरता साहस एवं परोपकार के कारण जीतजी जनता के मन में देवता का इस्थान पागिया इस द्रट संकल्पी पुरुस की वीरता की गाथा गाती है मलेथा की वे एतियासिक गूल जिसे इनने पहार का सीना चीर कर खोदा तो वहीं इनकी वीरता के किस्वे गाते हैं भारत तिबद सिमा परिस्थित इनके बनाये हुए बहुत सारे इसमारक एम चबूतरे इस वीडियो को पूरा जरूर देखेगा और मुझे यकीन है इस वीर योद्धा के बारे में जानकर आपको स्वयम पर तथा हमारे इस गौरव साल इथियास पर अवस्य गर्ग होगा और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर तथा चैनल को सब्स्राइब कर दिजेगा तथा बेल आइकन भी जरूर दबा दिजेगा वीर माधो सिंग भंडारी के पिता कालो भंडारी गडवाल के परमार राजवन्स की सेना के एक कुसल एवं वीर योद्धा थे कुछ अनुसरतियों के अंसार मलेथा को उनका ससुराल तथा उनकी बहन का ससुराल भी कहा जाता है वीरता के लिए प्रसिद्ध परिवार में जन में माधो सिंग अलपायू में ही अपनी वीरता एवं नेतर्त्त के गुणू से गड़वाल नरेस महीपति साह के सेना पति का पत्पराप्त कर लिया मलेथा की एतिहासि गूल बनाने की प्रेणा के पीछे जो वजह बताई जाती है वह कुछ इस प्रकार है इस अनुसृति के अनुसार जब एक बार स्रीनेकर दरवार से अपने गाव मलेथा वापस आए तो इनुने जब भोजन किया तो इनकी पत्नी या भावी ने इनको विलको एकद़ म्रूखा-शुखा भोजन दिया जब इनने इस्की वजह पूची तो इनको जवाब मिला कि जब गावं में पानी होगा तबी तो खाने बेनाया पानी हम इस्तिमाल कर पाएंगे दरसल मली था कि भॉगोलिक इस्तिती ही ऐसी थी कि वहाँ खेती सिचाई के लिए पानी पहुँचना असंभव जैसा लगता था जो बड़ी नदी अलगनन्दा थी वह गाउं से काफी नीचे बहती थी जिसकारण उसका पानी गाउं तक पहुचना असंभव था तो उनने उस पहाड का सीना चीर कर अपने गाउं तक पानी लाने की ठानी कहते हैं कि उनने चंदरभागा गाड से गूल दारा पानी लाने का सुझाओ गाउं वाले के सामने तथा राजदरबार में भी रखा परन्तु इस कारे को असंभव मानते हुए उनका दोने जगा उफासी किया गया फिर क्या था मादोसीं जी भी कहां हार मानने आ ले थे उट गए आकेले उनकी इस लगन को देखकर धीरे थे गाउं के लोग भी उनके साथ इस कारे में जूँने लगे और जब हांसला ही इतना बुलंद हो तो फिर असंभव क्या रह जाता है खोदी पाहड के नीचे से सुरंग लेकिन सुरंग के निर्माड होते होते एक और तो जहां गाउं में उत्सव का माहौल था वहीं मादोसीन जी के जियोन में दुखू का पहाड भी टूप पड़ा क्योंकि गूल बनने से गाउं में तो एक और जहां पानी आया सिचाई के लिए दूसरा मादोसीन जी ने अपने एकलाते पुत्र गजैसी को भी खो दिया इस घटना के पीछे दो वजह हैं बताई जाती है जो कि इस प्रकार है इन में से पहली तो यह कहीं जाती है कि जब एक बार गज़े से गूल को देखने के लिए वहाँ पहुंचे तो पहाड़ी से पत्थर गिर कर उनके सिर्मा लग जिससे उनकी बृत्ति हो गई लेकिन जब दूसरी कहानी है वह बहुत रोचक है इसके अंसार जब गोल बनकर तैयार होगी पूरी तरह से तो काफी प्रियास करने के बाद भी उस गूलना पानी नहीं आ पाया लोग वहाँ से पानी जोडते पर किसी नहीं किसी वज़े से गूलना पानी आता ही नहीं था सब परेसान हो गए तब कहा जाता है कि एक राद माधुसीन जी को उनके स्वपने में उनकी कुल देवी ने दर समझ दिये और कहा कि अगर तो अपने पुत्र की बली देगा तो इस गूलना पानी आता ही नहीं तो इस उनकर सोचने पड़ गए साथ ही गाउवालों को भी संसय आ गया लेकिन जो उनका पुत्र था गजे से उसने गाउवालों के दुख और अपने पिता के इस संसय को समझा तथा वो सहर से बली देने के लिए स्विकार हो गया और कहते हैं कि जब गूल में उनकी बली दी गई तो तुरंत उस सुरंगे से फिर पानी आने लग गया कहते हैं कि इस घड़ना के बाद मादो सिंग जी कभी मले था गाउव वापस नहीं आये कि उनके इस बल्दान की निसा नहीं वह गूल अभी भी गाउव के लगभग तीन सब परिवारों के जीवन को हरा भरा रखे हुए अभी मादो सिंग तथा उनके पुत्र गजे संग को देवतारों में पुजा जाता है तथा उनके पमाडे वीर गाथाएं आदिगाई जाती है और यहां से सुर्वात होती है उनकी अमर वीर गाथा की फित से वापस आते हैं महिपत साहजी के दरवार में उन दिनों दापागड के गड़पती द्वारा गड़वाल सामराजी पर समय समय पर आक्रमन होते रहते थे। महाराज महिपत साहा के तीन प्रमुख सेनापती थे। पहले माधो सिंग भंडारी, दूसरे लोधी रिखोला और तीसरे बनवारी दास। लोधी रिखोला के निर्थत्तु में राजा महिपत साही जी ने 16-24 में दापागड में आक्रमन कर दिया। इस युद्ध में दापा का गड़पती मारा गया तथा वहां पर गड़वाल सेना का अधिपत्य हो गया। राजा ने भीम सेन या भीम सीम बरतवाल तथा उनके भाई को वहां का प्रसासन सौप कर तथा सतलज नदिक तक गड़वाल की सीमन निर्थारित कर वापस अपनी राजधानी में आगे। कुछ समय पर चात लासा से साहता आई तिबबत से तो जो तिबबती सेना थी उसने फिर से दापागड़ पर हमला कर दिया। इस युद्ध में क्योंकि गड़वाल की सेना बहुत कम थी वहां तो तिबबती सेना ने दापा दुरुग को फिर से जीत लिया तथा बरतवाल बंधूं के साथ साहत लगभगपूरी गड़वाल सेना को मार दिया। इस पर नित्रत्यु समाला वीर माधोसी है। जुर्गम हिमालाई की विसम परिष्थिति में भी उनकी सेना ने तिबबती के चक्के चुड़ा दिया। क्योंकि बरतवाल बंधूं तथा सेना की जिर्वा हट्या की वज़े से प्रतिसोत की भाहनों में भढ़क रही गड़वाल सेना दुगने जोस के साथ लड़े थी। और जब माधोसी जैसे कुसल सेना पती का साथ हो तो फिर तो क्या कहने। जब राजा ने उनको शतलत नदी तक गड़वाल की सीमा को निद्धारित करने के लिए भेजा तो उन्होंने नेत्रत्य की जो मिसाल प्रस्तुत की हुआ है अपने आपमा अध्युती है। सतलत के किनारे छोटा चीनी में विसायर सेना के साथ गड़वाल सेना में भयंकर युद्ध हुआ। कुछ इथियासकार यह युद्ध 1635 में तो कुछ 1640 के बाद होनों निश्चित करते हैं। इस युद्ध में मादोसीं वीरगती को प्राप्त हुए या अक्ट्यति गायल हुए इस पर अभी भी संसे जताया जाता है। मृत्यु सबकी आती है परंतो 100 रिकाथा अमर रह जाती है। इस युद्ध में वीरता ने मादोसीं का साख्षात रूप धारण कर लिया था। जब वे चारों और सत्रों से गिर गए और गंभीर रूप से आहत हो गए तो उन्होंने सोचा कि मेरी मिर्त्यु पर मेरी सेना का मनोबल भी तूट जाएगा। बोजिल मन से अंगरक्षकु ने अपने नेता अपने सेनापते के आग्यां का पारण किया। तथा उनको हलका सा आग में गर्म जशा करके पालते की मुद्रा में पालकी में बैठा दिया गया। उनको इस अवस्था में देखकर गडवाद सेना का जोस्त और बढ़ गया। और वो अधित्वी सवर के साथ लड़े। इस प्रकार माधोसी ने नेतात्यु की मिसाल प्रस्तुकी तथा अपनी वीर्ता के कराण हमेशा के लिए अमर हो गया। कहा जाता है कि वहां से उनको भुनेवे शरीर को ही लाकर वापस यहां फिर उनका अंतिन संस्कार किया गया। ऐसे वीर योद्धा को कोटी-कोटी नमन है। तो यह थी वीर माधोसी महन्दादीजी की अद्भुच वीर्ता की कहानी। उम्मीद आपको पसंद आई होगी। पसंद आई ही तो वीडियो को लाइक कीजेगा और शेयर भी कीजेगा तथा चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजे और बेल आइकन जरू दबा दिए ताकि आगी भी में इस तरह की वीडियो बनाओं तो आप तक जरूर पहुंचे और